गोरी कवि के दो बेटे थे। बड़े बेटे का नाम जग्गू था और छोटे बेटे का नाम बग्गू कौवा। अब जग्गू अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद अच्छी खासी नौकरी करता। एक दिन ranochidiya उनके घर आती है। बोलो ranochidiya, अब क्या काम पड़ गया? गोरी बहन, कालू बता रहा था आप जग्गू के लिए रिश्ता देख रही हो। मेरी नजर में एक बहुत सुंदर कौवी है, जग्गू बेटे के लिए एकदम सही रहेगी। मेरा जग्गू महीने के पैंतीस हजार रूपए कमाता है। लड़की वाले दहेज में क्या क्या देंगे? गोरी, वो ज्यादा अमीर तो नहीं है, लेकिन घर का सारा सामान देंगे और बारात की अच्छी खातिरदारी भी करेंगे, क्योंकि लड़की पक्षी वाले बहुत सुशील और गुणवान हैं। हम्म, इतने से क्या होगा, हमें कम से कम दहेज में एक फॉर्च्यूनर चाहिए। अगर वो हामी भरते हैं तो मैं शादी के लिए तैयार हूँ। नहीं नहीं गोरी बहन, वो इतनी महंगी गाड़ी नहीं दे पाएंगे। नहीं देंगे तो तू यहाँ क्या कर रही है? मेरा जग्गू कोई अट्टा पट्टा नहीं है, नौकरी करता है, सरकारी नौकरी। मैं तो बस इसलिए आई थी, कालू बोल रहा था उन्हें घर के लिए अच्छी बहू चाहिए, ना कि दहेज। अब पता चल गया तो जा यहाँ से। गोरी, जब से जग्गू की नौकरी लगी है तुम्हें बड़ा घमंड आ गया है, किसी से सीधे मुंह बात तक नहीं करती। ऐसे बोलते हुए चिड़िया वहाँ से चली जाती है। कुछ दिन बीत जाते हैं। गोरी कवि ने तो जग्गू का रिश्ता एक बहुत अमीर घर में तय कर दिया था। लो कबूतर मिठाई खाओ, मेरे जग्गू का रिश्ता पक्का हो गया। बधाई हो गोरी, बधाई हो, ये तो बड़ी खुशखबरी है, मैं जरूर मिठाई खाऊंगा। लो चिड़िया, तुम भी मिठाई लो। अभी तो घर में ऐसे डब्बे दस रखे हैं, लड़की पक्षी वालों ने ही भेजे हैं। वो बहुत अमीर हैं, किसी बात की कोई कमी नहीं छोड़ी। फॉर्च्यूनर गाड़ी के साथ साथ मेरे लिए सोने का हार भी दे रहे हैं और खाने का इंतजाम तो बड़े रेस्टोरेंट में किया है। वाह गोरी, फिर तो मैं बारात में जरूर जाऊंगा, उनके वहाँ का स्वादिष्ट स्वादिष्ट खाना जरूर खाऊंगा। हाँ हाँ कबूतर, जरूर जाना। तूने मेरे जग्गू की शादी जैसी आज तक कोई शादी नहीं देखी होगी। इस तरह से गोरी कौवी बड़े शौक से मिठाई बांटती फिरती। बग्गू कौवा एक कौवे के साथ बातें कर रहा था, तब ranochidiya उसे देख लेती है। बग्गू जी, दो दिन बाद आपके बड़े भैया की शादी हो जाएगी, फिर गोरी आंटी आपकी भी शादी किसी बड़े घर में तय कर देंगी। नहीं चंदा, मैं सिर्फ आपसे प्यार करता हूँ, मैं किसी से शादी नहीं करूँगा। मेरा वादा है आपसे, आप कभी दोबारा ऐसी बातें ना करना। मैं भी तुम्हारे बिना किसी और से शादी नहीं करूँगी, चाहे मर क्यों ना जाऊं। मरे तुम्हारे दुश्मन, हम दोनों शादी करेंगे। मैं घर में मम्मी पापा से बात करूंगा। उन दोनों की ऐसी बातें सुनकर चिड़िया उनके पास आती है और बोलती है, बग्गू बेटे, ये सही नहीं है। बच्चों को अपने माता पिता के बिना कोई फैसला नहीं लेना चाहिए। अभी के अभी आप एक दूसरे को भूल जाओ। नहीं चिड़िया आंटी, हम एक दूसरे को नहीं भूल सकते। बग्गू बेटे, बात को समझो, गोरी ऐसी शादी को कभी नहीं मानेगी। तुम जानते हो अपनी माँ को। नहीं आंटी, माने या ना माने, मैं शादी करूँगा तो चंदा कव्वी से। हाँ आंटी जी, मैं भी बग्गू से बहुत प्यार करती हूँ। आप हमें अलग ना करें, बल्कि गोरी आंटी से आप भी बात करें। चिड़िया तो उन दोनों की ऐसी बातें सुनकर चुपचाप लौट जाती है। उसी शाम बग्गू घर में सब कुछ बता देता है। मम्मा, मैं उसी से शादी करूँगा, चाहे आप माने या ना माने। चलो ठीक है, तो कर ले अपनी पसंद से शादी, मैं कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन शादी में दहेज मुझे जग्गू जैसा मिलना चाहिए। क्या वो इतनी अमीर है? नहीं माँ, चंदा के पिता नहीं है, उसकी माँ बहुत गरीब है, वो भैया जितना दहेज तो नहीं दे पाएंगी। बस बस तो ये शादी नहीं होगी। मैं ऐसी गरीब और चंट लड़की को जानती हूँ, मैं तेरी शादी किसी अमीर घर में करवा दूंगी, बिल्कुल जग्गू के जैसे। अब ना बोलना। बग्गू कौवा तो गुस्से में घर से बाहर चला जाता है। बड़ी धूमधाम से जग्गू कौवे की शादी हो जाती है। शीतल कौवी दहेज में ऐसी कूलर पंखा बहुत सारा सामान लाती, जिसे देखकर गोरी कौवी तो फूली ना समाती। और दूसरी तरफ बग्गू ने भी चंदा कवि से मंदिर में शादी कर ली थी। मेरी नाक कटा दी सबके सामने, अब यहाँ क्यों आया है? इस लड़की के लिए घर में कोई जगह नहीं, तू अभी के अभी यहाँ से लौट जा। गोरी, इतनी रात में बच्चे कहाँ जाएंगे? और वैसे भी इन्होंने शादी तो कर ली है, अब ये भी हमारी बहू है। बहू बहू होगी तुम्हारी, मेरे लिए तो इस घर में नौकरानी जैसी होगी। फिर वो दोनों घर में रहने लगते हैं। चंदा बहू घर का सारा काम करती, खाना बनाती, झाड़ू लगाती, कपड़े धोती, बर्तन साफ करती। इतना काम करने के बाद भी गोरी को तो बस शीतल बहू ही अच्छी लगती। माँ जी, आपने मेरे कमरे से कूलर क्यों हटवा दिया? वो कूलर मेरी शीतल बहू के मायके से आया था, इसलिए हटवा दिया। जब अपने घर से कूलर लाएगी तो लगवा देंगे। आई बड़ी कूलर की हवा खाने। ऐसे गोरी कवि भरी गर्मी में कूलर को भी ले जाती है और चंदा कवि को गर्मी में रहना पड़ता। वो फिर भी किसी से कुछ नहीं कहती, चुपचाप अपना काम करती। और ऐसे ही समय गुजरता गया। कुछ दिनों के लिए चंदा कवि अपने मायके चली गई थी। शीतल, शीतल बहू, खाना बना दे, उसके बाद घर का काम भी करना है। माँ जी, उस गवार चंदा को बोलो, वो ही बनाएगी खाना, मुझसे नहीं आता। बहू, वो गवार चंदा अपने मायके गई है, तो अब घर का काम तुम्हें ही करना होगा, जल्दी जल्दी से कर लो। नहीं माँ जी, मैंने कभी अपने घर पर काम नहीं किया, तो यहाँ कैसे करूँगी? और वैसे भी मेरे पापा ने आपकी सारी डिमांड पूरी की है, तो घर का काम आप करें और मेरे लिए पास्ता बना देना, मैं वही खाऊंगी। गोरी तो चुपचाप वहाँ से चली जाती है और घर के सारे काम खुद करने लगती है। तभी उनके घर चिड़िया आती है। अरे गोरी बहन, आप बर्तन साफ क्यों कर रही हो, जबकि घर में दो दो बहुएं हैं? गोरी कभी चिड़िया की इस बात का कोई जवाब नहीं देती। वो बड़ी धीरे से बोलती है, वो चंदा अपने मायके गई है। चंदा ही तो गई हुई है, बड़ी बहू शीतल तो यही है, क्या वो घर का काम नहीं करती? चिड़िया ने इतना बोला ही था तभी शीतल उसके पास आ जाती है। ओहो माँ जी, अभी तक बर्तन साफ नहीं हुए, मुझे भूख लगी है, जल्दी से मेरे लिए पास्ता बना दो। और तुम ही देखो मेरे कमरे में कितनी गंदगी है, उसे जल्दी से साफ करो, मुझे मुझे गंदगी जरा भी पसंद नहीं है। गोरी, तो ये है आपकी अमीर बहू जो तुमसे नौकरों की तरह, जो तुम पर नौकरों की तरह हुक्म चलाती है। गोरी कवि तो खामोश रहती है और अगले दिन गोरी कवि को तेज बुखार आ गया था। शीतल बेटा, आज मुझे बुखार है, आज घर का काम तू ही कर ले और मेरे लिए पतली सी खिचड़ी बना दे। खिचड़ी? मुझे नहीं पता खिचड़ी कैसे बनाते हैं और मुझे बनानी भी नहीं, मैं अपने लिए बाहर का खाना ऑर्डर कर देती हूँ, आप अपना खुद ही देख लो। गोरी कवि को आज रोना आ रहा था। कालू, ये कैसी बहू है जो मेरा जरा भी कहना नहीं मानती, इससे अच्छी तो वो चंदा बहू थी, अगर वो यहाँ होती तो मेरी ऐसी हालत कभी ना होती। जग्गू कौवा पिछले दो दिनों से ये सब देख रहा था। वो जल्दी से अपनी पत्नी चंदा को लाता है। चंदा कवि तो आते ही उसके लिए खिचड़ी बनाती है और गोरी की खूब सेवा करती है। गोरी तो उसे देखकर बहुत खुश थी। माँ जी, आपकी तबीयत अब कैसी है? चंदा बेटी, अब तू आ गई है तो जल्दी ही ठीक हो जाऊंगी। फिर चंदा कवि गोरी की खूब सेवा करती, उसके पैर दबाती और घर का ताजा बना जूस पिलाती, जिससे गोरी कवि बहुत जल्द ही ठीक हो जाती है। बग्गू बेटा, तेरी पत्नी बहुत अच्छी है, मुझसे गलती हो गई जो इतने दिनों तक तेरी बहू के साथ बुरा व्यवहार किया, लेकिन अब मैं अपनी बहू में कोई फर्क नहीं करूंगी, दोनों बहू मेरे लिए एक समान होंगी। उस दिन के बाद गोरी अपनी चंदा बहू के साथ हंसी खुशी रहती, उसे कभी गरीब होने का एहसास नहीं दिलाती। आपका धन्यवाद। कबूतर भाई, गर्मी गर्मी जी करता है, अभी तेज बारिश शुरू हो जाए, आज बहुत गर्मी है, चारों तरफ आग बरस रही है। चिड़िया बहन, मुझे नहीं लगता आज बारिश होगी, अगर आपको ज्यादा गर्मी लग रही है तो झील के पानी में नहाने चली जाएं। नहीं कबूतर, मैं बरसात अपने लिए नहीं मांग रही, मेरा अंडा इतनी गर्मी में खराब हो जाएगा। आज सुबह मैं जब बुलबुल के घर से गुजर रही थी तो पता चला तेज गर्मी के कारण उसके तीनों अंडे खराब हो गए। क्या ऐसी बात है? फिर तो मैं भी बारिश की प्रार्थना करता हूँ, क्योंकि मेरी पत्नी लूसी ने भी कल एक अंडा दिया है। ऐसे बोलकर कबूतर भी बारिश की मांग करता है, लेकिन गर्मी के मौसम में कोई बदलाव नहीं होता। कौवों के घर में तो एसी लगा हुआ था, वो तो मजे से अपने एसी के ठंडे घर में रहते थे।
गोरी, एक बार बाहर जाकर देखें, गरम थप्पड़ से लगते हैं। अपना घर कितना ठंडा है, गर्मी का जरा भी एहसास नहीं होता। तभी तो तभी तो मैंने ये एसी लगवाया ताकि गर्मी में ना मरना पड़े। गोरी, चिड़िया कबूतर तो गर्मी से घबराए हुए थे, वो बरसात की मांग कर रहे थे। आपको क्या लगता है बारिश होगी? कोई बारिश नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। और मरेंगे चिड़िया कबूतर, हमें क्या लेना। इधर लूसी के अंडे पर हल्की सी दरार आ गई थी। वो पति पत्नी तो बहुत घबरा जाते हैं और भागते हुए अपने अंडे को बुलबुल के पास ले जाते हैं। बुलबुल जी, पहले हमारा अंडा देखें, इस पे दरार क्यों आ गई है? अभी तो अंडे फूटने का समय भी नहीं हुआ। बुलबुल पहले कबूतर के अंडे का चेकअप करती है। गर्मी बहुत ज्यादा है, आप अंडे को किसी ठंडे स्थान पर रखें, वो भी अभी, तभी ये अंडा बच पाएगा। फिर कबूतर पति पत्नी अंडा लेकर अपने घर लौट आते हैं, लेकिन वो उदास बैठे थे। तभी ranochidiya उनके घर आती है। लूसी बहन, मुझे हरियाली ने बताया आपके अंडे पे दरार आ गई है, अब अंडा कैसा है, वो ठीक तो है ना? चिड़िया बहन, अंडा सुरक्षित है, मगर बुलबुल वैद्य ने कहा है अंडे को गर्मी से बचाकर रखना होगा, हम तभी से परेशान हैं। कबूतर लूसी, अगर आपको अपना अंडा बचाना है तो कौवों के घर में एसी लगा है, उनका घर हर समय ठंडा रहता है। आप दोनों अंडा लेकर कौवों के घर चले जाएं। रानो बहन, क्या वो नकचढ़ी गोरी हमें अपने घर में अंडा रखने देगी? कबूतर जी, मैं प्रार्थना करूंगी उस गोरी से, आखिर हमारे बच्चे की जिंदगी का सवाल है। गोरी कालू को मना लूंगी, आप चलें जल्दी। फिर कबूतर लूसी अपना अंडा साथ लेकर कौवों के घर चले जाते हैं और उनका दरवाजा खटखटाते हैं। गोरी कौवी तो कभी भी कबूतर से सीधे मुंह बात तक नहीं करती थी। जाकर देखें कालू जी कौन आया है, मेरे मायके वाले या आपके रिश्तेदार? कालू भागकर दरवाजा खोलता है और वो दोनों तुरंत ही घर के अंदर आ जाते हैं। क्या हुआ मोटे कबूतर, तू अपनी पत्नी और अंडे के साथ मेरे घर में क्या कर रहा है? गोरी बहन, जो कहना है वो कह लो, चाहे गंदी आंखों वाला या फिर मोटा, आज मैं तुमसे कुछ नहीं कहूँगा। बात क्या है, सीधे सीधे बताओ, यो गोल मोल ना घुमाओ। फिर कबूतर अपनी सारी परेशानी गोरी को बता देता है और हाथ जोड़कर प्रार्थना करता है। प्लीज गोरी कवि, लड़ाई मेरे और तुम्हारे बीच होती है, हमारे अंडे का क्या कसूर, अपना गुस्सा इस पर न निकालना वरना ये मर जाएगा। दोनों तो हाथ जोड़कर उससे लगातार विनती कर रहे थे, गोरी मना नहीं कर पाती। ठीक है, तुम दोनों इतना बोल रहे हो तो मान जाती हूँ, लेकिन गोरी फ्री में किसी की मदद नहीं करती। हाँ मैं जानता हूँ, तुम चिंता मत करो, जब तक हमारा अंडा तुम्हारे घर में रहेगा मैं तुमको भोजन ला कर देता रहूँगा। फिर कबूतर भागकर अपने घर से भोजन लाता है और कौवों को दे देता है। कालू गोरी तो बहुत खुश थे। गोरी जी, ये बिजनेस बहुत अच्छा है, गर्मी में घर बैठे बैठे भोजन मिल रहा है। तभी तो मैंने कबूतर को मना नहीं किया। अब मजे से दाना खाओ। कबूतर भैया, क्या गोरी मान गई? आपके अंडे को घर में रख तो लिया? हाँ चिड़िया बहन, मान तो गई, मगर मुझे उनको दाना देना होगा। कबूतर भाई कोई बात नहीं, कालू गोरी बिना कुछ लिए कभी किसी की मदद नहीं करते। खैर छोड़े, थोड़े दिनों की ही तो बात है, जब अंडा फूट जाएगा तो बच्चा लेकर अपने घर आ जाना। चिड़िया ऐसे बोलकर अपने घर चली जाती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और कालू गोरी तो मजे से कबूतर का लाया हुआ दाना खाते, वो बहुत खुश थे। लेकिन अब कबूतर के अंडे फूटने का समय आ गया था। गोरी कालू, मेरे अंडे का जरा ध्यान रखना, वो किसी भी समय टूट सकता है। जैसे ही बच्चा बाहर आए मुझे खबर कर देना। ऐसे कौवों को दाना देकर कबूतर घर से बाहर चला जाता है और गोरी के सामने वाले पेड़ पर ही बैठ जाता है। लेकिन कौवे तो उदास बैठे थे। गोरी, अगर कबूतर का अंडा फूट गया तो वो बच्चा लेकर यहाँ से चला जाएगा, फिर हमें भोजन कौन ला कर देगा? कालू, यही बात तो मैं सोच रही हूँ, हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे ये अंडा फूटे ही ना और कबूतर हमें दाना ही खिलाता रहे। गोरी, एक उपाय है, हम कबूतर का अंडा पत्थर से बदल देते हैं, ना तो पत्थर टूटेगा और ना कभी बच्चा निकलेगा और ना ही कबूतर हमें दाना देना बंद करेगा। चलो तो पहाड़ियों में मैंने वहाँ अंडे जैसे पत्थर देखे हैं, वहाँ एक सफेद पत्थर भी है, हम उसी को लेकर आते हैं और इस कबूतर के अंडे को वहीं फेंक आते हैं, हमें क्या लेना इससे। फिर कालू कौवा अंडे को अपने पंख में छुपा लेता है और दोनों पीछे वाली खिड़की से भाग जाते हैं। पहाड़ियों में बहुत सारे अंडे जैसे पत्थर पड़े थे, वो एक पत्थर उठा लेते हैं और कबूतर का अंडा वहीं छोड़ देते हैं और छुपते छुपाते अपने घर आ जाते हैं। कालू गोरी, अंडे में कोई हलचल हुई थी क्या? नहीं कबूतर, अभी अंडे में कोई हलचल नहीं हुई, जब टूटेगा तो दरार पड़ेंगी तो मैं तुम दोनों को खबर कर दूंगी। अब जाओ यहाँ से, बात सिर्फ अंडे रखने की हुई है। ऐसे कबूतर पति पत्नी वहाँ से लौट जाते हैं और अपने अंडे को सुबह शाम देखने आते, मगर अंडा तो जैसे के तैसा था, क्योंकि वो तो एक पत्थर था, वो कभी नहीं टूटता। चिड़िया बहन, आपके अंडे से तो बहुत सुंदर बेटी हुई है, पता नहीं हमारे अंडे से बच्चा कब निकलेगा। क्या कहा लूसी बहन, अभी तक आपका अंडा टूटा नहीं? अब तो काफी दिन हो गए, आप एक बार अंडा बुलबुल वेद को दिखा लें, कोई गड़बड़ तो नहीं है। हाँ आप ठीक कहती हो, मैं अभी जाकर कबूतर जी से बोलती हूँ। फिर लूसी कबूतरी अपने पति से बात करती है और दोनों अंडा लेने कौवों के घर चले जाते हैं। कालू गोरी, हमें हमारा अंडा दे दो, हम उसे बुलबुल वैद के पास ले जा रहे हैं।
कबूतर भाई, आपका अंडा एकदम स्वस्थ है, बाहर गर्मी है, रास्ते में कुछ हो गया तो? हाँ कबूतर जी, गोरी एकदम ठीक कह रही है, आप जाएं, बुलबुल वैद को यहीं बुला कर लाएं। फिर कबूतर बुलबुल वैद को बुलाने चला जाता है। कालू गोरी तो डर के मारे पसीने पसीने हो गए थे। बुलबुल घर आ जाती है। कबूतर, मैं एक डॉक्टर हूँ, मेरा कीमती समय मजाक करने के लिए नहीं है। ये कोई अंडा नहीं बल्कि ये पत्थर है जिसे आप चेक कराने मुझे यहाँ लाए हो। क्या कहा? ये पत्थर है? फिर हमारा अंडा कहाँ है? कालू गोरी, सच सच बताओ, तुमने हमारे अंडे के साथ क्या किया, वरना मार मार के तुम्हारी जान ले लूंगा। कालू गोरी तो कबूतर से बहुत डर जाते हैं और रोते हुए सब बता देते हैं। जालम कहीं के, तुमने जरा से भोजन के लिए मेरे अंडे को मरने के लिए छोड़ दिया, तुम बहुत बुरे पक्षी हो। लूसी जी, अभी इन्हें छोड़े, चलें पहाड़ियों में, हम अपना अंडा ढूंढते हैं। फिर लूसी कबूतर भागते भागते पहाड़ियों में जाते हैं और अपना अंडा ढूंढते हैं। वो सबसे पूछते हैं। एक बूढ़ा उल्लू उन्हें काफी देर से देख रहा था। क्या आप दोनों यहाँ अपना बच्चा ढूंढने आए हो? हाँ बूढ़े उल्लू जी, कुछ दिन पहले एक दुष्ट कौवा हमारा अंडा यहाँ छोड़ गया था, हम वही ढूंढने आए हैं। तो चलो मेरे साथ, तुम्हारा बच्चा मेरे घर में है। फिर वो बूढ़ा उल्लू उन दोनों को अपने घर में ले जाता है। घोंसले में एक छोटा सा कबूतर का बच्चा बैठा हुआ था। ये है वो बच्चा जिसे मैं कुछ दिन पहले अपने घर लाया था, ये तुम्हारा ही होगा। बूढ़े उल्लू काका, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने हमारे बच्चे को अपने घर में रखा और इसकी जान बचाई। हम आपका ये एहसान कभी नहीं भूलेंगे। ऐसे दोनों माता पिता अपने बच्चे को सीने से लगा लेते हैं और खुशी खुशी अपने जंगल लौट जाते हैं। ranochidiya चिलचिलाती धूप में भोजन की खोज कर रही थी। उसके साथ साथ कालू कौवा भी उड़ रहा था। फिर एक जगह पर चिड़िया को थोड़ा भोजन मिल जाता है।
अरे ये दाना तो बहुत कम है, चिड़िया ही सारा दाना ले जाएगी।
कालू कौवे, देख क्या रहे हो? आधा दाना तुम उठा लो। इस तेज गर्मी में आप भी तो मेरे साथ उड़ रहे हो। जितना भी दाना है हम मिल बांट कर घर ले जाएंगे। कालू झट से दाना ले लेता है और वो दोनों अपने जंगल लौट आते हैं। लेकिन मम्मा चिड़िया तो तेज धूप के कारण बीमार हो चुकी थी। मम्मा, आप ठीक तो हो ना? ऐसे आते ही घोंसले में क्यों लेट गईं? गुड़िया बेटी, बाहर धूप बहुत थी इसलिए थोड़ा सर चकरा रहा है, पर मैं ठीक हूँ। आप भाई के साथ खाना खा लो, वरना फिर से कुकू सारा दाना खत्म कर देगा। हाँ गुड़िया, दाना खाना है तो जल्दी आकर खा ले, वरना मैं सब खत्म कर दूंगा। मुझे बहुत तेज भूख लगी है। भुक्कड़ कहीं के, तू ही खा ले पूरा दाना, मुझे भूख नहीं है। पहले मैं माँ की हवा करूंगी, उनको बहुत गर्मी लगी है। ऐसे गुड़िया तो अपने पंख से मम्मा चिड़िया की हवा कर रही थी। कुकू तो इतनी देर में सारा दाना खत्म कर देता है। गुड़िया, अब तुम क्या खाओगी? सारा दाना मैं खा गया। वैसे मम्मा, आज का दाना बहुत स्वादिष्ट था, खाकर मजा आ गया। कुकू, आपको इतनी भी समझ नहीं है कि दो दाने अपनी बहन के लिए तो छोड़ देते। मम्मा, आप इसकी चिंता ना करें, ये तो कुछ भी खाकर अपना पेट भर लेती है, जैसे कि घास फूस मिट्टी सब खा लेती है। क्या गुड़िया, मैंने सही कहा ना? ऐसे अपनी बहन की हंसी उड़ाकर कुक्कू घर से बाहर निकल जाता है। कुछ घंटे बीत जाते हैं, लेकिन मम्मा चिड़िया की तबीयत तो और भी बिगड़ चुकी थी। गुड़िया भागकर बुलबुल डॉक्टर को बुलाकर लाती है।
आपकी मम्मा को गर्मी से हैजा हो गया है। ये चूरन ठंडे पानी में मिलाकर दिन में तीन से चार बार पीना होगा और गर्मी से बचकर रहें।
फिर बुलबुल चिड़िया को दवा देकर वहाँ से चली जाती है। कालू कौवा चिड़िया को बुलाने उसके घर आता है।
कुकू बेटे, आपकी मम्मा कहाँ हैं? आज उन्हें भोजन के लिए नहीं जाना।
कालू अंकल, मम्मा अपने घोंसले में सो रही है, मैं अभी उनको जगाता हूँ। फिर कुकू अपनी मम्मा को जगाता है, तभी गुड़िया उसको रोक लेती है। कुकू, आपको दिखाई नहीं देता, मम्मा की हालत खराब है तो क्यों जगा रहे हो? वो अभी अभी तो सोई हैं। बाहर कालू अंकल आए हैं मम्मा को बुलाने, इसलिए जगा रहा था। हर बात पर मुझे क्यों सुनाती रहती हो नकचड़ी बहन। कुकू चुप हो जाए, मैं जा रही हूँ और मेरे पीछे से कोई झगड़ा मत करना। नहीं मम्मा, आप ठीक नहीं हो, अगर आप बाहर जाओगी तो पहले से भी ज्यादा बीमार हो जाओगी। एक दिन ये कुकू दाना ले आएगा। मैं क्यों? ये गुड़िया भी तो दाना ला सकती है और मुझसे कितना तेज भी उड़ती है। ऐसे ज्यादा देर होने पर कालू कौवा घर में ही घुस आता है और दोनों को बहसते देख बोलता है,
चिड़िया बहन, आपकी तबीयत ठीक नहीं है तो ये दोनों मेरे साथ मिलकर भोजन ले आएंगे, आप घर पे आराम करें।
हाँ कालू अंकल, मैं तैयार हूँ। हाँ तो मैं कब मना कर रहा हूँ, मैं भी तैयार हूँ। फिर दोनों भाई बहन कालू कौवे के साथ भोजन की तलाश में निकल जाते हैं। आज तो कल से भी ज्यादा कड़ी गर्मी थी।
आज तो कल से भी ज्यादा गर्मी है, कहीं मैं चिड़िया की तरह बीमार पड़ गया तो मेरे लिए कोई दाना लाने वाला भी नहीं है। चिड़िया के तो दो दो बच्चे हैं, लेकिन मैं तो अकेला हूँ।
ऐसे सोचकर कालू कौवा बीमार होने का नाटक शुरू कर देता है और जानबूझकर जोर जोर से हाँफने लगता है।
छाया छाया, मुझे मुझे छाया में ले चलो, जल्दी करो बच्चों।
दोनों बच्चे कालू को साध कर एक पेड़ की छाया में ले जाते हैं और पानी पिलाते हैं। कालू अंकल, आप ठीक हो क्या?
बच्चों, मैं अब गर्मी में उड़ नहीं पाऊंगा, मेरी तबीयत खराब है, लगता है मुझे भी गर्मी लग गई है।
कालू अंकल, आप छाया में बैठे रहें, तब तक हम दोनों भोजन ढूंढते हैं।
हाँ हाँ जाओ, दोनों अलग अलग दिशाओं में भोजन ढूंढो और लौट कर मेरे पास ही आना, मैं यहीं रहूंगा और मेरे लिए तो कोई पका फल ले आना।
ठीक है कालू अंकल, हम आपके लिए पका फल भी ढूंढ ले आएंगे। ऐसे वो दोनों भाई बहन अलग अलग दिशाओं में चले जाते हैं।
गुड़िया उड़ती उड़ती एक सुनसान घर की मुंडेर पर पहुंच जाती है। वो खिड़की पर बैठ जाती है। इंसानों की जिंदगी कितनी अच्छी होती है। इनके घर में ठंडी ठंडी हवा देने वाले यंत्र हैं, कूलर, पंखा, एसी सब हैं। इनको तो गर्मी कभी भी महसूस ही नहीं होती होगी। गुड़िया ऐसे बैठी हुई कूलर पंखे को गौर से देख रही थी। तभी घर की महिला उसकी तरफ एक रोटी फेंकती है, लेकिन गुड़िया तो अभी भी वहीं बैठी थी। फिर वो महिला गुड़िया को दूसरी रोटी देते हुए कहती है,
और क्या चाहिए तुम्हें नन्ही चिड़िया? दो दो रोटियां तो मैंने दे दी।
माँ जी, हम पक्षियों को गर्मी लगती है। आपके घर में कूलर पंखा सब है, लेकिन हमारे घर में तो कुछ भी नहीं, हमें बहुत गर्मी लगती है।
बस इतनी सी बात है, मैं अभी मैं अभी तुम्हारे लिए कूलर, पंखा और फ्रिज देती हूँ, फिर तुम भी गर्मी से बच सकोगी।
ऐसे बोलकर वो महिला मन ही मन मंत्र पढ़ती है और घास के बने कूलर, पंखा, फ्रिज सब यंत्र गुड़िया को दे देती है। माँ जी, ये तो घास के कूलर पंखा है, इन्हें मैं आसानी से अपने घर ले जा सकती हूँ।
नन्ही चिड़िया, तभी तो मैंने आपको घास से बने कूलर पंखा दिए हैं, क्योंकि ये बहुत हल्के हैं, तुम आराम से अपने घर ले जा सकती हो।
माँ जी, आप कौन हो? ऐसा जादू कैसे किया आपने? गुड़िया के इस सवाल पर वो महिला एक सुंदर परी का रूप ले लेती है।
मैं आसमान की जादुई परी हूँ। मैं अक्सर यहाँ रूप बदल के रहती हूँ ताकि हर जरूरतमंद की मदद कर सकूँ, लेकिन आज किसी पक्षी की मदद करके मेरा मन बहुत खुश है।
फिर गुड़िया अपना कूलर, पंखा, फ्रिज लेकर वहाँ से लौट जाती है। कुक्कू तो ढेर सारे फल लेकर कालू कौवे के पास आ चुका था।
अरे वाह कुकू बेटे, आपकी नजर बड़ी तेज है, थोड़ी सी देर में ही इतने सारे फल ले आए।
हाँ कालू अंकल, मैं एक बाग में चला गया था और वहीं से ये सारे फल तोड़ लाया। अब आप भी खा लें।
चलो चलो तो कुकू, अब घर चलते हैं, गर्मी में यहाँ रहकर क्या करना।
नहीं कालू अंकल जी, गुड़िया को तो आने दो, मैं अपनी बहन को अकेला छोड़कर नहीं जाऊंगा।
वो मरी गुड़िया पता नहीं कब आएगी, मैं नहीं रुक सकता।
ऐसे सोचकर कालू कौवा फलों को उठाकर वहां से तेज भाग जाता है। कुक्कू उसे बुलाता ही रह जाता है, मगर कालू कौवा नहीं रुकता। कालू अंकल रुक जाओ, हमें अकेला छोड़कर मत जाओ। कोई बात नहीं, जब तक गुड़िया नहीं आ जाती मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगा। गुड़िया आप जल्दी आ जाओ। फिर कुक्कू अपनी बहन के इंतजार में वहीं बैठा रहता है। थोड़ी देर बाद गुड़िया वहाँ पहुँच जाती है। वो जादुई परी की सारी बातें कुक्कू को बता देती है और कुक्कू भी कालू कौवे के भागने की बात उसे बता देता है। कुक्कू भाई, मुझे खुशी है आप मुझे छोड़कर नहीं भागे। आज आपने जता दिया अपना अपना ही होता है। गुड़िया बहन, अब जल्दी घर चलो, माँ चिंता कर रही होगी। फिर वो दोनों भी भागते हुए घर चले जाते हैं। गुड़िया फ्रिज, कूलर, पंखा सब लगा देती है। उनकी ठंडी ठंडी हवा मम्मा चिड़िया को जरा भी गर्मी नहीं लगने देती। फिर कुक्कू जैसे ही फ्रिज खोलता है, उसमें तो ढेर सारी खाने की चीजें भरी थी, क्योंकि वो कोई मामूली फ्रिज नहीं था, वो जादुई परी का जादुई फ्रिज था। ये देखे मम्मा, घास के फ्रिज में तो ढेर सारा भोजन है, अब हमको भोजन की खोज को भी नहीं जाना पड़ेगा। हाँ मेरे बच्चों, हमारे लिए तो ये कूलर ही काफी है। मैं ये पंखा कालू कौवे को दे आती हूँ, उसे भी तो गर्मी लग रही होगी। नहीं मम्मा, आप ये पंखा किसी दूसरे पक्षी को दे दें, लेकिन कालू अंकल को कभी मत देना, वो बहुत बुरे हैं। मेरे सारे फल लेकर हमें छोड़कर भाग आए थे, वो ये पंखा लेने के लायक नहीं है। हम्म, सही कहा मेरे कुक्कू, मैं ये पंखा जंगल की बूढ़ी पक्षी को दे आती हूँ। इस तरह से वो तीनों भोजन खाते हैं और कूलर की ठंडी ठंडी हवा में सो जाते हैं। अब उन तीनों को जरा भी गर्मी नहीं सताती। आपका धन्यवाद।